दोस्तों, welcome to pk classes. दोस्तों, RGPV डिप्लोमा लेटेस्ट अपडेट में लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया है जो कि डिप्लोमा छात्रों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, नोटिफिकेशन है registration of first semester students for online MCQ examination. जो हमारे फर्स्ट सेमेस्टर के छात्र हैं उनके ऑनलाइन एमसीक्यू एग्जामिनेशन के रजिस्ट्रेशन से संबंधित नोटिफिकेशन है जो कि RGPV डिप्लोमा द्वारा अपलोड किया गया है। तो दोस्तों, जो भी छात्र मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम है, जिन्होंने अभी भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, वो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें, जिससे आने वाला लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो दोस्तों, नोटिफिकेशन 17 तारीख का है, 17/3/2021। इसमें 31 मार्च 2021 से आयोजित एमसीक्यू बेस्ड ऑनलाइन परीक्षा के रजिस्ट्रेशन के संबंध में संदर्भ इस कार्यालय का पत्र क्रमांक 13 जनवरी, 11 फरवरी और 2 मार्च। उपरोक्त विषय में लेख है कि संदर्भ अनुसार आपको 31 मार्च 2021 सत्र 2020-21 में प्रथम सेमेस्टर के नव प्रवेशित डिप्लोमा इंजीनियरिंग पाठ्यक्रम के सैद्धांतिक परीक्षा के एमसीक्यू बेस्ड विषयों की जानकारी प्रदान की गई थी। उक्त ऑनलाइन परीक्षा में सम्मिलित होने वाले विद्यार्थियों को रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया अपनाना आवश्यक है। संदर्भित पत्रों में रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया विस्तार पूर्वक बताई गई थी। आप अपनी संस्था के प्रथम वर्ष के विद्यार्थी जिन्होंने 15 मार्च 2021 की मध्यरात्रि तक परीक्षा आवेदन पत्र भर दिए हों, रजिस्ट्रेशन कराने हेतु सूचित करें। जिन विद्यार्थियों ने 15 मार्च के उपरांत परीक्षा आवेदन पत्र भरा होगा उनके लिए अभी रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया प्रारंभ नहीं होगी। विश्वविद्यालय द्वारा पुनः 22 व 23 तारीख को परीक्षा आवेदन पत्र भरे छात्रों की सूची रजिस्ट्रेशन हेतु उपलब्ध कराई जाएगी। तो मीन्स ये आपके पुराने नोटिस हैं जिसमें सारी प्रक्रिया समझाई गई है कि आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है और आपके जो एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम होंगे, तो ये साथ में नोटिस, सब्जेक्ट कोड आपके इसमें लिस्ट लगी हुई है किस किस सब्जेक्ट का एमसीक्यू बेस्ड एग्जाम होगा, जो कि आरजीपीवी ने सभी नोटिस को अटैच करके दिया हुआ है। तो ये आपके परीक्षा से आपके संबंधित है, सारी चीज़ें हैं, हर एक इंस्ट्रक्शन इसमें दिए हुए हैं आपको कैसे रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन आप कहाँ करेंगे, तो रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर में first open poly dot R G P V exam dot in in Chrome browser में। क्रोम ब्राउजर में आपको ये वेबसाइट खोलना है। क्लिक ऑन रजिस्टर बटन पर क्लिक करना है at the right side of top screen. आपकी स्क्रीन पर राइट साइड में एक बटन होगा टॉप पे ऊपर, जिस पे आपको क्लिक करना है। Fill the complete required detail as required on this matching with the university record like name, enrollment number, date of birth and father name. ये आपको सेम डिटेल फिल करना है जो कि आपने अपने एनरोलमेंट फॉर्म में फिल की है। तो सारी डिटेल्स फिल करने के बाद during the registration process you have to provide one email address which is used for further important communication. आपको अपना ऐसा ईमेल आईडी रखना है जो कि आपसे आगे उस पर संपर्क हो सके। तो ईमेल आईडी आप जो भी डालेंगे, जो भी यूज करेंगे उसको आपको याद रखना है ईमेल आईडी को। और after clicking one create account button, system will ask to create a strong password to consist of minimum eight character. आपको पासवर्ड बनाना है, one capital letters and one numeric character. Password in case sensitive so keep it safe with you. Password संभाल के रखना है और पासवर्ड को भूलना नहीं है। After creating account click on login button to login into exam dashboard. तो जैसे आप अकाउंट बना लेंगे, रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, अपना अकाउंट बन जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, एग्जाम डैशबोर्ड में लॉगिन करने के लिए लॉगिन बटन पर क्लिक करें। और यदि आप अपने लॉगिन क्रेडेंशियल भूल गए हैं तो आप लॉगिन पेज पर दिए गए रीसेट पासवर्ड लिंक का उपयोग कर पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं। ऑनलाइन परीक्षा में एमसीक्यू मीन्स लॉगिन करने के पश्चात आपको अपना डैशबोर्ड दिखेगा, जहां आपके सभी आगामी निर्धारित तिथि से कम से कम दो दिन पहले तक के पेपर सूचीबद्ध दिखेंगे। तो on dashboard if you see not available in front of any exam code then update this issue to our Telegram support. Dashboard पर यदि आप किसी परीक्षा कोड के सामने उपलब्ध नहीं देखते हैं तो इस समस्या को हमारे टेलीग्राम सपोर्ट पर अवगत कराएं। यदि विषय के नाम में अंतर है विषय विषय के, तो परीक्षा में आयोजन में कोई समस्या नहीं होगी। यदि विषय विषय के नाम में अंतर है, यदि परीक्षा शुरू होने से छः घंटे पहले विषय का स्टार्ट एग्जाम बटन हाईलाइट नहीं होता है तो इस समस्या को हमारे Telegram handle R G P V at the rate R G P V exam dot support पर रिपोर्ट करें। परीक्षा में को कई खंडों में विभाजित किया गया है। यदि आप परीक्षा हेतु लैपटॉप का उपयोग कर रहे हैं तो कृपया परीक्षा विंडो में अपने दाईं ओर उपलब्ध प्रश्न मानचित्र का उपयोग करके अनुविभाग को बदलें। यदि आप मोबाइल डिवाइस का उपयोग कर रहे हैं तो कृपया अनुविभाग बदलने के लिए नीचे स्क्रॉल करें। तो दोस्तों, ये आपकी रजिस्ट्रेशन संबंधित सारी जो नोटिफिकेशन RGPV ने इसके पहले दिए हुए हैं वो सारी डिटेल्स आपको अपलोड कर दी है। तो जिन छात्रों ने परीक्षा फॉर्म पंद्रह तारीख तक फिल कर दिया है वो अपना शीघ्र रजिस्ट्रेशन करें फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट, जिससे आप अपने online MCQ based exam में अपीयर हो सकें। थैंक यू दोस्तों। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक करें।